हेलो दोस्तों तो Prity Ojha Vlogs में आप सभी को स्वागत है। तो आज मैं यहाँ पे आलू का पराठा बनाने जा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आटा ले लिया है और मैं इसे अच्छे से सान लूँगी पानी में। और मैं आटा जब भी आप पराठा के लिए सानें तो ज़्यादा गीला ना बनाएँ, रोटी से थोड़ा सा टाइट रखें। तो यहाँ पे मैंने आटा सान लिया है। अब मैं यहाँ पे ऊपर से एक चम्मच घी प्रयोग कर रही हूँ। अब इसे भी एकदम अच्छे से मिला लूँगी ताकि पराठा जो है एकदम सॉफ्ट बने। और मैं इसे घी डाल करके एकदम अच्छे से मिला लूँगी। पाँच मिनट तक इसको मैं और सानूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना अच्छा से ये हो गया है। तो अभी मैं इसे ढक करके दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी। और यहाँ पे मैंने आ, मैंने आलू बॉईल करके पहले से रख लिया है। अब मैं यहाँ पे चोखा को फ्राई करूँगी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे डाला है आदि, हींग, जीरा, कटा हुआ मिर्च और छोटे-छोटे कटा हुआ प्याज। अब इन सभी को अच्छे से भून लेंगे। आप चाहे तो प्याज कच्चा भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे फ्राई करके डालूँगी, उससे ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आता है। अब मैं यहाँ पे कुछ मसालों का यूज़ कर रही हूँ, जैसे कि धनिया, जीरा, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। तो ये मैंने बॉयल आलू पहले से रखा था। अब मैं यहाँ पे ऊपर से धनिया पत्ता डाल रही हूँ। धनिया पत्ता तो आप आलू का पराठा में ज़रूर से डालें, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो ये देखिए मैं चोखा को अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। अब मैं इसे एक बर्तन में फैला करके ठंडे होने के लिए रख दूँगी। और जब तक वो मेरा आलू ठंडा होगा तब तक मैं यहाँ पे लोई बना करके तैयार कर लूँगी पराठा के लिए। तो आप ना इस तरह से बना के ट्राई कीजिएगा एक बार, बहुत ही अच्छा बनता है और एकदम जल्दी से बन के तैयार हो जाता है। तो इसी तरह से मैं सारे लोई को तैयार करके रख लूँगी। तो ये देखिए मेरा हो चुका है। और लोई जो है ना, आप बहुत ज़्यादा बड़ा भी ना बनाएं और एकदम छोटा भी ना बनाएं। अब मैं इसे एक कटोरी का शेप दूंगी ताकि स्टफिंग जो है मेरा वो उसमें अच्छे से आ जाए। और मैं यहाँ पे भर भर के आलू डालूँगी क्योंकि मुझे आलू वैसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आप कम खाते हैं तो कम ही आलू यहाँ पे यूज़ करें। तो अब मैं इसे इसके अंदर भर के अच्छे से एकदम हल्के हाथों से अब इसे मैं थोड़ा सा इसके ऊपर आटा लगाऊंगी और एकदम हाथ से गोल गोल करके इसको एकदम बारीकी से बेल लेंगे। तो आप इसे ज़ोर से ना बेले, नहीं तो ये बीच से फट सक फट सकता है।
तो ये देखिए, अब मैं यहाँ पे तावा ली हूँ और ऊपर से मैं रोटी को डाल दूँगी और इसे हाथों के सहारा से पलट ले। उसके बाद यहाँ पे आप घी भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रिफाइन तेल का प्रयोग कर रही हूँ। तो ये देखिए कितना अच्छा बन के रेडी हो गया है और ये फटा भी नहीं है और एकदम फुले फुले पराठे बनेंगे। देखिए, देख करके ही लग रहा है कि खाने में कितना स्वाद बनना होगा। तो इसी तरह से मैं सारे पराठों को बना लूँगी। तो आप आलू का पराठा जब भी बनाएं तो एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि बेलने टाइम बीच से ये फटे ना, उसके लिए एकदम हल्के हाथों से बेलें। और ये देखिए कितना सारा मैंने आलू डाल करके बना लिया, कितना सारा रोटी। तो आप भी इस तरह से बना करके ज़रूर से ट्राई करें और ये खाने में सच में बहुत ही अच्छा लगता है। और ये देखिए अंदर तक पूरा आलू भरा है। आप इसे सॉस के साथ भी खा सकते हैं या फिर सब्जी के साथ में, दही के साथ में।